करूँगा म्यूट से साइड में जो बटन है, open sunroof।
Okay, opening sunroof.
Okay, तो ये जो फीचर है आपको देखने को मिल जाएगा इसमें, ठीक है, प्योर एस में। अब मैं इसको क्लोज करता हूँ, close the sunroof.
Sure, closing.
Okay, तो ये जो फीचर है आपको ना देखने को मिल जाएंगे। वॉइस असिस्टेंस जो है काफ़ी सही है इसका, ठीक है। नया वाला हेडलैम्प का जो सेटअप आपको देखने को मिल जाता है, जिसका थ्रो जो है as per the customer feedback हम बोले तो काफ़ी सही है। Hey guys, welcome back to another video of Motor Wheelz. भाई आज हम बात करने वाले हैं अपने नेक्सॉन के बारे में। तो ये हमारे फ्रेम में देख लो, ये जो नेक्सॉन का अपना अगर वेरिएंट वगैरह की बात करें तो ये आपका जो है Pure S वेरिएंट है और इसी के बारे में हम बात करें, पूरी डिटेल और स्पेसिफिकेशन आपसे शेयर करने वाले हैं। सबसे पहले हम भाई ये बात कर लेते हैं नेक्सॉन की। नेक्सॉन की आपको मतलब क्या प्राइस रेंज आ जाता है और उससे क्या क्या वेरिएंट आपके आ जाते हैं। तो अगर इसके एक्स शोरूम की हम बात करें तो इसका जो स्टार्ट होता है आठ लाख दस हज़ार से स्टार्ट होता है, पंद्रह लाख उनचास हज़ार जो इसका एक्स शोरूम जाता है, जो कि बेस से अपना टॉप तक के लिए जाता है, ठीक है। और इसमें वेरिएंट की बात करें तो इसमें चार वेरिएंट आपके आ जाते हैं, जो कि आप सबसे पहले आता है स्मार्ट आता है, प्योर आता है, then आपका क्रिएटिव आ जाता है और क्रिएटिव प्लस आते हैं, और उसमें काफ़ी सारे जो कैटेगरी आ जाते हैं, कस्टमाइज पैक आ जाते हैं। तकरीबन अगर हम टोटल वेरिएंट की बात करें तो साठ सत्तर वेरिएंट आ जाते हैं। तो आज जो हम बात करने वाले हैं प्योर एस की बात करने वाले हैं, तो प्योर में ना आपके दो वेरिएंट आ जाते हैं, एक तो प्योर आता है, सेकंड आ जाता है Pure S आता है। और दोनों में अगर हम प्राइस डिफरेंस की बात करें और फीचर के डिफरेंस की बात करें तो प्योर टू Pure S में जाते हैं तकरीबन आपको पचास हज़ार का डिफरेंस आ जाता है, और चार जो फीचर है वो आपको Pure S में एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपका है ना ऑटोमेटिक हेडलैम्प आपको मिल जाता है Pure S में। सेकंड आपको जो है रेन सेंसिंग वाइपर मिल जाते हैं। आईवीआर में जो मिलता है आपको मैनुअल मिलता है, ठीक है, डे नाइट मिल जाता है। प्लस एक जो फीचर आपका sunroof का हो जाता है मेन जो है, यानी पचास हज़ार में आपको जो प्योर टू Pure S में एक्स्ट्रा फीचर मिलते हैं। अब आप मुझे बताओ कि ये जो पचास हज़ार है वो चार फीचर को जस्टिफाई करते हैं कि नहीं करते हैं प्योर टू Pure S में, ठीक है। फिलहाल अभी हम गाड़ी के फ्रंट से बात करते हैं क्या क्या आपको इसमें देखने को मिल जाता है। सबसे पहले न्यू आपको जो टाटा का लोगो मिल जाता है, यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग आपको पूरे को पूरी लाइन मिल जाती है पियानो ब्लैक फिनिशिंग की। और इसी के बाद यहाँ पे अगर हेडलैम्प की बात करें तो यहाँ पे आपको हेडलैम्प मिल जाता है, नया वाला हेडलैम्प का जो सेटअप आपको देखने को मिल जाता है, जिसका थ्रो जो है as per the customer feedback हम बोले तो काफ़ी सही है, ठीक है। एयर कटिंग के लिए आपको दे सकते हो, काफ़ी एरोडायनेमिक्स है डिज़ाइन जो है। तो आप यहाँ पे देखेंगे पूरा आपको ना ये पीछे की साइड मिलेगा, तो एयर कटिंग वगैरह आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। ग्रिल की बात करें तो यहाँ पे आपको जो फ्रंट आपको ग्रिल देखने को मिल जाती है, ठीक है। ये सेकेंडरी आपकी ग्रिल वगैरह आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको जो है पूरा फ्रंट का डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। ओके, सो अभी हम इसको लाइट अप कर लेते हैं और मैं बता देता हूँ सारी चीज़ें कि जैसे आपको यहाँ पे हेडलैम्प का थ्रो बताया था, देख लो, तो हेडलैम्प का थ्रो काफ़ी अच्छा है as per the customer feedback हम बात करें तो हेडलैम्प का थ्रो भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे जो आपको मिलते हैं ये आपका बी आई फंक्शनल आपको मिल जाते हैं, यानी कि हम बात करें तो आपका इंडिकेटर प्लस आपका जो है डीआरएस दोनों का ही जो आपका ये काम करते हैं, ठीक है। तो फ्रंट प्रोफाइल गाड़ी का देखा तो गाड़ी का कुछ फ्रंट प्रोफाइल जो है आपको इस तरह का देखने को मिल जाता है। बस साथ ही साथ में अगर इसके हम अगर इंजन वगैरह की बात करें तो इसमें आपको सेम आपको इंजन मिल जाता है, नहीं वही आपका रेवोट्रॉन जो इंजन आता है टर्बो चार्ज वाला वही मिल जाता है। तो अगर इसमें हम पावर फिगर आप देखें तो इसमें आपका नेक्सॉन का जो पेट्रोल इंजन है उसमें तकरीबन वन ट्वेंटी पी एस की पावर मिल जाती है और वन सेवेंटी एन एम का टॉर्क मिल जाता है। और वहीं पर इसका डीजल इंजन में जाते हो तो सेम आपको वन पॉइंट फाइव लीटर का टर्बो चार्ज आपको मिल जाता है, जिसमें आप पावर देखें तो एक सौ पंद्रह पी एस और दो सौ साठ एन एम की पावर अगर आपको देखने को मिल जाती है। ओके सो अभी हम आ जाते हैं इसके साइड प्रोफाइल में। तो साइड प्रोफाइल की हम बात करें तो आपको व्हील आर्चेस पर आपको क्लैडिंग देखने को मिल जाती है। One ninety five by sixty जो है आपको टायर सेक्शन में देखने को मिल जाए और आर सिक्सटीन आपको जो यहाँ पे व्हील्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है स्टील रिम देखने को मिल जाते हैं, प्लस आपको जो है अगर आप देखें तो थोड़ा सा अच्छा लगने के लिए यहाँ पे कवर वगैरह व्हील कैप आपको जो है कंपनी ऑफर करती है, ठीक है। और इसी के साथ में अगर यहाँ पे डोर हैंडल्स की बात करें तो यहाँ पे देखेंगे तो आपको मैट फिनिशिंग के साथ में डोर हैंडल ब्लैक कलर के मिल रहे हैं। अगर यहाँ पे ये चीज़ जो होती है ना, अगर बॉडी कलर्ड हो जाती है तो काफ़ी अच्छा हो जाता। तो ये चीज़ थोड़ा सा नोटिस करने वाली बात है कि आपको ब्लैक कलर के जो है डोर हैंडल्स आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे इस वेरिएंट में काफ़ी अच्छी बात ये हो जाती है कि आपको ओ आर एम पे जो है ना साइड इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाते हैं, तो वो काफ़ी सही लगते हैं, ठीक है। अब इसी के बाद यहाँ पे जैसे व्हील बेस वगैरह की बात करें, ये जो आपका पोर्शन है तकरीबन चौबीस सौ अट्ठानवे एमएम का ना आपको व्हील बेस मिल जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है ना आपको रियर सीट में जो पैसेंजर बैठते हैं उनको काफ़ी अच्छा ना लेग रूम देखने को मिल जाता है। अभी देखो ये जो है ना इसका हमने ऑलरेडी ना एक ड्राइव Review बोल सकते हो, ओनरशिप Review हमने कर रखा है, तो उसमें आप जाके चेक कर सकते हो। तो ये ना मैंने ऑलरेडी अपने अकॉर्डिंग जो ना कर रखी है सीट, तो आप देख लो ये मेरी जो एक्चुअल जो है ड्राइविंग पोजीशन है, ठीक है। और मैं काफ़ी ज़्यादा ना कंफर्टेबली बैठा हुआ, ठीक है। अब मेरी जो हाइट है पूरी सिक्स फीट है, ठीक है। तो अगर सिक्स फीट वाला बंदा जो गाड़ी ड्राइव करता है तो उससे पीछे वाले को क्या जो है कंफर्ट मिलने वाला है। चौबीस सौ अट्ठानवे एम व्हील बेस आ जाता है, ठीक है। ओके सो आप ये चेक कर लो, ये मेरा रिक्लाइन हो गया, ठीक है। और ये मुझे जो है हेडरूम देखने को मिल रहा है और नी रूम जो है ये मिल रहा है, लेग रूम आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर सिक्स फीट वाला बंदा बैठता है और कम्प्लीटली पूरा मतलब रिक्लाइन कर रखा, थोड़ी सी दिक्कत आती है, मतलब टच होंगे, बट ये है कि काफ़ी कंफर्टेबल है, ऐसी कोई दिक्कत आने वाली नहीं। अगर आप इसको लॉन्ग राइड पे भी लेके जाते हैं, छः फुट वाला बंदा भी जा रहा है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, बट यहाँ थोड़ा सा और इम्प्रूव हो जाता तो अच्छी चीज़ें हो जाती, ठीक है। तो ये कुछ जो है सिटिंग कंफर्ट हो जाता है। बट एक चीज़ है कि अगर आगे वाला बंदा सिक्स फीट का है या फाइव एट है और पीछे वाला छः फीट का है तो चलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपकी हाइट अगर सिक्स फीट से ऊपर है दोनों ड्राइविंग और पीछे वाला पैसेंजर, तो थोड़ी सी दिक्कत आएगी इसमें, ठीक है। अब इसके हम ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो दो सौ आठ एम एम का इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस है। फर्दर इसके अगर डायमेंशन वगैरह की बात करें तो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, वहाँ से डायमेंशन आप चेक कर सकते हैं। और इसी में अगर किसी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो तकरीबन चौवालीस लीटर का जो है आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक वगैरह देखने को मिल जाता है। और हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, यहाँ पे अगर ब्रेक्स वगैरह की बात करें तो फ्रंट में जो आपको यहाँ पे डिस्क मिल जाते हैं, रियर में जो आपको ड्रम ब्रेक्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अभी जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल में, तो रियर में आप देखेंगे तो इस वेरिएंट में आपको जो चीज़ें मिल जाती है, सबसे पहले आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है, इंटीग्रेटेड स्पॉइलर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे वाइपर वॉशर डिफॉगर वगैरह जो है नहीं मिलेंगे इस वेरिएंट में, ठीक है।
तो वो चीज़ कमी है। अगर यहाँ पे इस वेरिएंट में थोड़ा सा डिफॉगर मिल जाते या फिर एज ए स्टैंडर्ड आपके जो डिफॉगर हो जाते तो काफ़ी सही होता, बट वो चीज़ें मिसिंग है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी टेल लैम्प पे आ जाते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपके जो है लाइट अप हो जाते हैं, ठीक है। अब ये वाला जो बीच में जो कनेक्टिंग जो लाइट है, ये इसकी जो ऊपर वाले वेरिएंट है उसमें आपको जो है कनेक्टिंग टेल लाइट आपको मिलती है। यहाँ पे सिर्फ आपको जो है नॉर्मली दे रखा है, ये लाइट अप नहीं होती, सिर्फ ये वाला जो पोर्शन है वही जो आपका लाइट अप होगा, ठीक है, जो कि आपको ऑलरेडी आप देख रहे हैं। यहाँ पे आपको टाटा का लोगो देखने को मिल जाता है न्यू वाला, यहाँ पे नेक्सॉन की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पे दो जो है पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, एज ए स्टैंडर्ड जो आपको यहाँ पे रिफ्लेक्टर्स दिए गए हैं, ठीक है। गाड़ी के डिपार्चर एंगल की बात करें तो आप देख सकते हो गाड़ी का डिपार्चर एंगल कुछ आपको इस तरह से देखने को मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ पे साइड में एक चीज़ और रह जाती है जो कि आपके रूफ रेल, तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको जो है स्पोर्टी आपको लुक देने के लिए जो है रूफ रेल्स वगैरह आपको देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन आपके जो है थोड़ा गाड़ी के जो लुक को एनहेंस कर देती है, ठीक है। अब इसी के बाद यहाँ पे थोड़ा सा ना रियर सीट कंफर्ट तो मैंने आपको चेक ही करा दिया क्या है एग्जैक्टली, बट थोड़ा सा डोर का इंटीरियर देख लेते हैं। तो आप प्योर एस में जाते हैं, प्योर है, प्योर एस में जाएंगे तो वो चीज़ें आपको यहाँ पे सिमिलर देखने को मिलेगी। चारों आपको जो पावर विंडो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, डोर हैंडल्स जो आपको यहाँ पे जो मिलेगा, लॉक अनलॉक आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग मिलेगी। तो यहाँ पे देखो अगर यहाँ पे डोर पे अगर बात करें, एक लीटर की बोतल हमारे पास ऑलरेडी है, तो अगर यहाँ पे डाले तो कुछ इस तरह से आप देखेंगे तो यहाँ पे एक लीटर की बोतल ईजिली आपकी आ जाती है। इसमें चार स्पीकर आपको मिलते हैं, तो एक स्पीकर की प्लेसिंग जो है आपकी यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। ग्रैब हैंडल्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो कुछ ये आपका डोर का इंटीरियर हो जाता है। और ये जो है आपका सॉफ्ट टच नहीं है, नॉर्मल है आपका। क्रिएटिव वगैरह में जाते हैं तो यहाँ पे आपको सॉफ्ट टच देखने को मिलता है, ऑल्दो ये जो है आपका प्लास्टिक दे रखा है, ठीक है। तो ये आपका डोर हो गया। एक चीज़ यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे इस वेरिएंट में भी आपको ना प्योर लेते हैं या प्योर एस लेते हैं तो आपको जो है एसी के वेरिएंट्स आपको रियर सीट्स में देखेंगे, बट यहाँ पे कोई भी आपको चार्जिंग का सॉकेट नहीं मिलेगा। चार्जिंग का सॉकेट के लिए अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का ना एक सॉकेट दिया गया है, ठीक है, जो कि क्रिएटिव में भी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ से आप जो है चार्जिंग वगैरह जो भी इन्फ्लेटर वगैरह यूज़ करना है तो वहाँ पे यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे है। अब ऐसा है कि यार इसका आप क्रिएटिव भी लेते हो ना तो क्रिएटिव में भी आपको ना वहीं पे ही जो चार्जिंग सॉकेट देखने को मिलेगा। अभी आ जाते हैं इसके इंटीरियर वगैरह में, और इंटीरियर की बात कर लेते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा डोर देख लें तो सेम आपको जो डोर है, ठीक है, यहाँ पे भी आपको जो है एक लीटर की बोतल आप देखिए काफ़ी ईजिली आ जाएगी। इवन यहाँ पे तो थोड़ा एक्स्ट्रा का भी लेना चाहे, कैरी करना चाहे तो वो भी आपका आ जाएगा। सेम आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग आपको देखने मिल जाती है, और ये आपको जो है नॉर्मल आपको दिया गया है प्लास्टिक है, ठीक है। और ये आपके डोर हैंडल्स आपके हो जाते हैं। ये जो अगर सीट्स की बात करें तो ये आपको रिक्लाइन मिलता है, हाइट एडजस्टमेंट आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। ओके, सो अभी हम बात कर लेते हैं इसे कैबिन की। तो अगर हम कैबिन की बात करें तो प्योर एस में आपको कुछ इस तरह से कैबिन मिल जाता है। अगर यहाँ पे देखो, अगर इंटीरियर वगैरह की बात करें कैबिन की, अगर प्योर लेते हो, प्योर एस लेते हो, दोनों में आपको सिमिलरिटी मतलब सेम ही चीज़ मिलेगा, लेकिन जैसे बताया आपको उस वाले में प्योर में आपको sunroof देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। और जो सेकेंड आपका ये वाला जो फीचर है, ठीक है, वो अभी मैं इस पर आता हूँ कि एग्जैक्टली क्या है, आप थोड़ा सा आपको चेंज दिखेगा, ठीक है, वो मैं आपको बताता हूँ। सो फिलहाल अभी हम बात कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो आप देख लो, तो आपको कंप्लीटली कुछ इस डिज़ाइन में आपको जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाएगा, एमआईडी की स्क्रीन मिल जाएगी, ठीक है। तो इसमें आपको ना नया वाला स्टीयरिंग देखने को मिल जाता है। तो आप देख लो कुछ इस तरह से आपको टाटा का न्यू स्टीयरिंग है, ठीक है। डी कट मिल जाता है, टू स्पोक देखने को मिलता है और टाटा का जो यहाँ पर लोगो जो है इल्यूमिनेट होता है, ठीक है, जैसे हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे मल्टी फंक्शनैलिटी के साथ बोले कॉल रिसीव और डिस्कनेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे cruise control जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। और इसी के बाद एसी वेंट्स की बात करें तो एसी वेंट्स आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाते हैं। इस वेरिएंट में यानी कि प्योर में आप जाते हैं, प्योर या प्योर एस में जाते हो, दोनों ही में आपको जो है सेवन इंचेस की आपको सेम स्क्रीन मिल जाती है, चार स्पीकर देखने को मिल जाते हैं, एसी वेंट्स आपको दिखाई चुका हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे एसी के सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं। अब एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे एसी के जो कंट्रोल्स है वो आपको जो फिजिकल बटन से मिलते हैं, बाकी रेस्ट आपको जो भी चीज़ें हैं सारी टच में मिलती है, ठीक है। तो वो चीज़ आप मुझे कमेंट करके बताना कि टच में चीज़ें सही है कि नहीं है, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे आते हैं तो आपको सिक्स स्पीड जो है transmission आपको देखने मिल जाता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको मोड्स मिल जाता है और ये आपका जो है हैंड ब्रेक आपको देखने मिल जाता है और काफ़ी सारा जो है यूटिलिटी का आपको स्पेस वगैरह देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पे आप क्रिएटिव लेते हैं या फिर प्योर मतलब स्मार्ट लेते हैं या फिर आप प्योर लेते हैं तो वहाँ पे आर्म रेस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो आप इसे जो आफ्टर मार्केट या फिर कोई भी एसेसरीज वगैरह में से ऐड करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ आपका जो कैबिन का इंटीरियर हो जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूँ, यहाँ पे जैसे आपको ना फीचर बताया था कि यहाँ पे आप अगर प्योर एस में जाते हैं तो वहाँ पे आपको ना ये जो मिलता है मैनुअल और मतलब कि मैनुअली इसको ऑपरेट करने में मिलता है। बट यहाँ पे आप जो देख रहे हैं, यहाँ पे जो है कस्टमर ने जो है इसको ना सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ प्राइस देके कुछ इस तरह से आई में लगवा रखा, जिसमें आपको जो रियर कैमरे में आपको यहाँ पे सारी चीज़ें देखने मिल जाती है। नहीं, इस वाले वेरिएंट में वो कैमरा नहीं मिलता है, कैमरा इसमें लगवा रखा है जो कि सेवनटीन थाउजेंड रुपये दे करके ये वाला पूरा स्क्रीन लिया है, ठीक है। तो सेवनटीन थाउजेंड इसकी कॉस्ट है। यानी कि अगर आप इसके प्योर एस में जाते हैं तो वहाँ पे आपको ना मैनुअली मिलता है, यानी कि मैनुअली आप उसको ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आप इसके प्योर वाले में जाते हैं तो वहाँ पे आपको सिंपल आईवीआर मिलता है, उसमें आपको आ, मतलब मैनुअली वाला भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपकी ध्यान रखने वाली बातें हैं, ठीक है। तो फिलहाल ये सारी जो चीज़ें आपको जो है देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आपको जो है sunroof बताई था कि प्योर एस में जो आपको sunroof देखने को मिल जाती है, ठीक है। बाकी इसमें आपको ना वॉइस असिस्टेंस ही मिल जाता है, यानी कि अगर मैं इसको दिखाऊं आपको एक चेक करके, तो इसको मैं प्रेस करूंगा, म्यूट से साइड में जो बटन है, open sunroof,
Okay, opening sunroof.
Okay. तो ये जो फीचर है आपको देखने को मिल जाएगा इसमें, ठीक है, प्योर एस में। अब मैं इसको क्लोज करता हूँ, close the sunroof,
Sure, closing.
Okay. तो ये जो फीचर है आपको ना देखने को मिल जाएंगे, वॉइस असिस्टेंस जो है काफ़ी सही है इसका, ठीक है। तो ये कुछ आपको ना कैबिन वगैरह मिल जाता है प्योर एस में, और इसमें प्योर टू प्योर एस में जाते हैं तो आपको पचास हज़ार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं कुछ इसमें फीचर्स के लिए। ओके, सो अभी हम इसके सेफ्टी फीचर्स वगैरह की बात कर लेते हैं कि आपको इसमें क्या क्या सेफ्टी फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं अगर आप प्योर एस लेते हैं। सबसे पहले अगर नेक्सॉन है तो आप जानते हैं उसमें फाइव स्टार आपको रेटिंग आपको देखने को मिल जाती है। और इसी में साथ ही साथ में हम बात करें फीचर्स की तो इसमें आइसोफिक्स आपको देखने को मिल जाता है, डे नाइट आईवीआर जो आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। साथ ही साथ में आपको इसमें ड्राइवर को ड्राइवर साइड में और बात करें तो इसमें आपको टोटल जो है सिक्स एयरबैग्स आपको देखने को मिल जाते हैं। प्लस आपको A B S E B D आपको देखने को मिल जाता है, E P E S P देखने को मिल जाता है, इंजन मोबिलाइजर देखने मिल जाता है, सेंटर लॉकिंग वगैरह जो है सारे जो फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं इसके प्योर एस वेरिएंट में। और इसी के साथ में बात करें तो इसमें आपको एक एडिशनल फीचर मिलता है जो कि आर एस से मिल जाता है, रोड साइड असिस्टेंस का। तो अभी इसको हम करते हैं यहाँ से बंद। तो फाइनली ये थी कंप्लीट डिटेल और स्पेसिफिकेशन आप नेक्सॉन के प्योर एस को लेकर के, ठीक है। और इसका एक्स शोरूम प्राइस आपको जैसे बताया दस लाख बीस हज़ार जो एक्स शोरूम प्राइस आता है, और प्योर टू प्योर एस जाते हैं तकरीबन आपको पचास हज़ार का डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। साथ ही साथ में आपके जो भी फ्रेंड है जो कि इस गाड़ी को सर्च कर रहे हैं तो उनके साथ में ये वीडियो शेयर कर सकते हैं, जो कि उनको डिफरेंस पता चल जाएगा प्योर टू प्योर एस में जाते हैं तो क्या डिफरेंस आता है, क्या क्या फीचर्स आपको एडिशनल आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, stay safe, be healthy, be safe.